तुम्हारे भी भीतर सभी कुछ है, दीपक है, तेल है, बाती है, केवल आग की कमी है और वो आग उठेगी तुम्हारे ही प्राणों से। तुमने सुना है ना प्राण ज्योति, वहीं की लपक से तुम्हारा दीपक जलेगा, कोई और तुम्हारा दीपक नहीं जला सकता। अगर दूसरा कोई कर सकता तो कृष्ण ही तुम सबका दीपक जला गए होते। बुद्ध, महावीर, मोहम्मद, जीसस, वो सभी मिलकर तुम सबका दीपक जला गए होते। लेकिन ये काम दूसरे का है भी तो नहीं। दूसरे का दीपक, दूसरे का ज्ञान, दूसरे का बोध, दूसरे की आग, दूसरे के भीतर का प्रेम, दूसरे के भीतर की आह तुम्हारे किसी भी काम नहीं आएगी। सच्चा गुरु तुम्हें यही बताता है, और झूठा गुरु, झूठा सदगुरु तुम्हें कोई शिवलिंगा बनाकर दे देगा, तुम्हें वहीं मुड़ों की भांति बिठा देगा, क्योंकि वो ज्ञान तो उसके पास है ही नहीं। वो तुम्हें कहाँ से देगा? वो तुम्हें परमात्मा कहाँ से ढूंढवाएगा? वो कहेगा मैंने शिवलिंगा बना दिया, बैठे रहो यहीं अपनी मूर्ता भरे दिन बिताओ, और वही तो तुम करते हो। ज्ञान कभी भी शास्त्रों से, शब्दों से तुम्हें कभी भी कोई भी नहीं दे सकता, क्योंकि शब्द तो एक दिन समाप्त हो जाते हैं, लेकिन शब्दों से परे जो होता है उसे कोई भी कैसे दे सकता है शब्दों में लपेटकर। सत्य का ज्ञान कोई ऐसा ज्ञान नहीं है जो तुम्हें पुस्तकों से मिलता है, क्योंकि सत्य कभी भी पुस्तक में नहीं है, ना गीता में, ना कुरान में, ना बाइबल में, ना ग्रंथ में। इन पुस्तकों से तुम्हें वो सत्य ना मिल पाएगा जो सत्य बुद्ध ने जाना, जो सत्य महावीर ने जाना, जो सत्य मोहम्मद ने जाना, नानक ने जाना, कबीर ने जाना। क्योंकि सत्य जो नानक ने जाना, जो बुद्ध ने जाना, वो कहीं बाहर से नहीं जाना, भीतर से जाना। सत्य तो वो आग है जो उनके भीतर की चिंगारी से जन्मी। सत्य, सत्य तो बुद्धों के भीतर जन्मता है, जैसे एक स्त्री के भीतर शिशु जन्मता है, वो मां से ही हड्डी मांस मज्जा लेता है। उसी प्रकार सत्य बुद्ध से बुद्ध का जीवन ले लेता है। उस जीवन की मौत पर ही सत्य का जन्म होता है।
उस सत्य के भीतर उसी बुद्ध का खून दौड़ता है। जिस दिन तुम्हारे भी प्राणों की आग उस परमात्मा के लिए उठेगी और इतनी ऊपर उठेगी कि वो पूरे अस्तित्व को अपनी आगोश में ले लेगी। और फिर वो आग इतनी विशाल, इतनी भयंकर होगी कि उसमें वो बुद्ध स्वयं ही जलकर भस्मीभूत हो जाएगा। और फिर वहाँ उस बुद्ध के भस्मीभूत होने के बाद जन्म होता है उस बुद्ध को प्राप्त करने वाले सत्य का। लेकिन कौन पाएगा ऐसा सत्य? कौन देगा ऐसी कीमत? इतनी हिम्मत कौन करेगा? कोई बुद्ध सरीखा पागल, कोई नानक सरीखा सिरफिरा, लेकिन तुम अच्छे हो, बचे रहो। कभी कभार मंदिर, मस्जिद, गिरजे, गुरुद्वारे हो आया करो। कभी कभार पुस्तकों की पाठ पूजा कर लिया करो। क्या करोगे नानक जैसे दीवाने बनकर? क्या पाओगे महावीर जैसे दिगंबर होकर? लोग पत्थर मारेंगे और तुम सहन ना कर पाओगे। लोग गालियाँ देंगे और तुम सुन ना पाओगे। बस गुरु यही दर्शन कराता है तुम्हें, ताकि गुरु का दर्शन, गुरु का आचरण, गुरु के शब्द तुम्हारे हृदय के आर पार हो जाएँ, भेद दें तुम्हारे हृदय को, लहू लुहान कर दें, और फिर तुम उस जख्म को लिए लिए ही जियो। बस इतना ही करता है गुरु। गुरु तुम्हें जख्म देता है। कोई मंत्र से काम नहीं होगा, कोई पुचकारने से काम नहीं होगा, कोई दीक्षा से काम नहीं होगा। वो तो तुम्हें बहलाने की बात है। गुरु तो तुम्हारे हृदय को जख्मी कर देता है। कोई गुरु तुम्हें सुखी करेगा? भूल में हो तुम। हाँ, गुरु रूप बनाए कोई व्यक्ति तुम्हें संतावना दे देगा, सत्य है ये। कोई चोलाधारी तुम्हें कोई यंत्र मंत्र दे देगा, सत्य है ये, लेकिन बुद्ध नहीं देगा। इसीलिए मैं तुम्हें कई बार कह चुका हूँ, बुद्धों से दूरी बनाए रखना। अगर सुखी रहना चाहते हो, अगर जिंदा रहना चाहते हो, अगर संसार की मस्ती में घूमना चाहते हो, तो बुद्धों से दूरी बनाए रखना, बुद्धों के संग से दूर रहना। बुद्ध संक्रामक रोगी होते हैं। वो रोग, छूत का रोग, बुद्ध के साथ बैठोगे, बुद्ध को सुनोगे तो तुम्हें भी लगेगा।
जितना हो बचे रहो, आनंदित रहो, संसार में मस्त रहो। आज इतना ही, शेष किसी और दिन। अंत में तुम्हारे भीतर बैठे परमात्मा को मेरा नमन। तुम सभी जागो, जागते रहो।